नमस्कार, आप देख रहे हैं VOH twenty four News. मैं अब्दुल कुद्दूस आपके साथ। मैं हूं अभी मधुबनी शहर के एक लॉज में और इस लॉज का नाम है पूर्वे लॉज। मैं आपको बता दूं कि स्टूडेंट की जो लाइफ होते हैं वो संघर्षों से भरा होता है। मैं आपको स्टूडेंट का जो रूम किस तरह होता है ये दिखा रहा हूं। आप यहां पर देख रहे हैं कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की भी तस्वीर लगी हुई है और यहाँ पे आप देख रहे हैं जो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी, जिनको स्टूडेंट, जिनका पिक, जिनका तस्वीर स्टूडेंट लगभग सभी जो है रूम में सजा कर रखते हैं। इतना ही नहीं, आप विश्व और भारत के साथ साथ बिहार का मानचित्र यहाँ पर देख सकते हैं। जो स्टूडेंट हमेशा यहाँ देख के यह ज्ञान प्राप्त करते रहते हैं कि कौन सा स्टेट कहाँ है और विश्व में कौन सा जो है कंट्री कहाँ है। इतना ही नहीं, अपने डिस्ट्रिक्ट के साथ साथ अन्य डिस्ट्रिक्ट की भी जानकारी रखते हैं, क्योंकि जब गांव से शहर स्टूडेंट आते हैं तो माता पिता का बहुत सारा सपना लेके आते हैं और माता पिता बहुत सारे सपने को संयोगते हैं कि मेरा बेटा शहर में जा रहे हैं पढ़ने के लिए, वो कुछ बन कर आएगा, कुछ करके आएगा। लेकिन यहाँ पे बहुत सारे चीज़ों का मार उनको सहना पड़ता है। एक तरफ महंगाई, एक तरफ सर का नोट्स, दूसरी तरफ जो है बेरोजगारी, तीसरी तरफ एग्जाम की तैयारी, और ये सब करने के बावजूद खाना बनाने का जो एक सिस्टम होता है स्टूडेंट जो खुद का रखते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा टेंशन की विषय बन जाता है, जो कि आप देख रहे हैं इस वीडियो में। और खाना बनाने वक्त में स्टूडेंट को कभी न कभी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ चीज़ की जो है कमी रहता ही है। कभी गैस नहीं है तो कभी तेल नहीं है, तो कभी रिचार्ज नहीं है, तो कभी मसाला नहीं है, एक ना एक चीज़ घटा ही रहता है। सारी चीज़ का पर, से परिपूर्ण स्टूडेंट नहीं रहता है। और आप भी अगर स्टूडेंट लाइफ गुजारे होंगे तो ये चीज़ की जानकारी भली भांति आपको मालूम होगा। क्या नाम है?
ब्रिज बिहारी कुमार हुआ।
जी, कहाँ से आप आते हैं?
मैं तो बेनीपट्टी ब्लॉक के एक छोटे से गांव से आ रहा हूँ, जिस गांव का नाम परजुआर हुआ, और मैं यहाँ पे बीपीएससी का प्रिपेयर कर रहा हूँ।
ग्रेजुएशन हो गया है?
जी, इसी साल होने वाला है।
तो मधुबनी में बीपीएससी का जो है सो सिलेबस को तैयारी कराया जाता है?
उस हिसाब से यहाँ पे कोचिंग वोचिंग नहीं है, लेकिन तत्पश्चात स्टूडेंट लोग अपने, अभी तो नेट का ज़माना आ गया तो यूट्यूब की सहायता से और जो भी कुछ टीचर है उसे हेल्प हेल्प ले करके स्टूडेंट्स लोग स्टूडेंट लोग कुछ कुछ तैयारी कर रहे हैं।
जब आप फर्स्ट पार्ट में या एलेवेंथ में आए थे तो उस समय तेल गैस की क्या कीमत थी और दो तीन साल में अभी जो है क्या कीमत है?
देखिए, हर वक्त परिवर्तन होता ही रहता है। जैसे कि हम लोग कुछ पहले की बात, हम लोग तो यहाँ लगभग में पाँच छः साल से रह रहे हैं, लेकिन एक साल पहले की जो अपेक्षा कोई भी प्रोजेक्ट की बात करें तो अब अभी की तुलना में दो गुना बढ़ गया, मतलब कि अप्रोक्स में फिफ्टी परसेंट।
तो स्टूडेंट पे क्या प्रभाव पड़ा है इसका? खासकर स्टूडेंट की मैं बात करता हूँ, जो लॉज में रहते हैं, जो रूम लेके रहते हैं, उस पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है इस महंगाई से?
हम लोग में बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है, क्योंकि हम लोग हम लोग बहुत पुअर फैमिली से आते हैं, उसके बावजूद हम लोग के पापा कुछ कुछ बचा करके हम लोग के लिए भेजते हैं, और उसके बाद इतना महंगाई हो गया है और हम लोग उसको झेल नहीं पाते। उसके बावजूद अब गवर्नमेंट कोई भी स्टैंड लेते हैं तो पब्लिक की अच्छाई के लिए लेते हैं, लेकिन उसको भी समझना चाहिए कि कि पब्लिक का कल्याण बेहतर से बेहतर से हो।
स्टूडेंट मोबाइल यूज़ करते हैं मतलब रीडिंग ऑनलाइन क्लास सब चलता है। इससे नेट पैक सिर्फ़ पढ़ाई होना चाहिए, लेकिन नेट बढ़ा दिया है उससे तो क्या कर सकते हैं विद्यार्थी।
आप क्या कर रहे हैं अभी?
अभी हम भी बी एस सी कर रहे हैं,
बीएससी कर रहे हैं, कौन सा पार्ट में है?
फ़र्स्ट पार्ट में है।
अच्छा, तो अ, अभी मधुबनी में आपका लगभग मंथली कितना खर्च हो जाता है?
मंथली वही तीन हज़ार पैंतीस सौ के बीच।
तो पूरे पेरेंट्स देते हैं या फिर होम ट्यूशन करते हैं?
कहीं नहीं पेरेंट्स भर हाँ पेरेंट्स।
पेरेंट्स भरते हैं। जी, तो क्या कहना चाहेंगे, ये जो महंगाई लगातार बढ़ती जा रही है, इस पे आपका क्या कहना है?
इस पर क्या करना है, जो मेरा दोस्त बताए वही हम भी बता सकते हैं।
मतलब इसका मार स्टूडेंट पे ज़्यादा पड़ रहा है।
हाँ।
देखिए, स्टूडेंट पे ही नहीं, संपूर्ण मानव जाति पे महंगाई का मार पड़ता है। आप तुलना कर सकते हैं किसी भी इस भी से, मतलब कि दो साल पहले और अभी की तुलना में फिफ्टी परसेंट कोई भी चीज़ बढ़ गया है। इस तरीके से नहीं बढ़ना चाहिए। मान लेते हैं हमारे देश की जीडीपी अभी पेंडेमिक से गुजरा है, लेकिन उस हिसाब से इस तरीके से नहीं कुछ करना चाहिए कि जनता की मार नहीं झेल सकता है। स्टेट गवर्नमेंट हो, सेंट्रल गवर्नमेंट हो, दोनों ना जनता को इस तरीके से पे रहा है। आप आप ले सकते हैं लिक्विड मामला में पेट्रोल डीजल, अगर वे अदर कंट्री से अप्रोक्स,
मैं अगर स्टूडेंट की बात करूँ तो उसको तो पेट्रोल डीजल की ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है, खासकर जो ज़रूरत की मुद्दा है जिससे स्टूडेंट अपना एजुकेशन प्राप्त कर सकते हैं, उस विषय पे आप बात कीजिए और क्या कहना है आपका?
लेकिन देश कभी भी चलता है तो वही
ट्रांसपोर्ट से चलता है, आपका कहना है, ये तो सही है।
मूलभूत सुविधा उसी चलता है। अगर उसका दाम अगर सही रहेगा तो सारा चीज़ सिस्टमेटिक सिस्टमेटिक हो जाएगा,
मतलब आपका कहना है कि पेट्रोल डीजल के अगर दाम रेट में कमी आ जाएगी तो सारे चीज़ में कमी आ जाएगी।
सिस्टमेटिक हो जाएगा, क्योंकि सारा प्रोडक्ट ट्रांसपोर्ट हो करके आता है। बिहार में कोई चीज़ मैन्युफैक्चरिंग होता नहीं, हम लोग जानते हैं, हम लोग दूसरे पर निर्भर है, खास करके बिहार के लोग।
तो अभी खासकर स्टूडेंट अभी का जो मौसम है उस मौसम में जो है मटर और गोभी जो है सो ज़्यादातर बनाते हैं स्टूडेंट, तो उसका क्या रेट है अभी, कैसे केजी मार्केट में मिलता है?
अभी अप्रोक्स में फिफ्टी रुपये गोभी है और आलू भी लगभग तीस रुपये। हम लोग ऑनलाइन एजुकेशन करते हैं, आप लोग जानते हैं कि ऑनलाइन एजुकेशन पे अट्ठारह से अट्ठाईस परसेंट परसेंट तक जीएसटी है। चाहे सौ रुपये का ऑनलाइन परचेस करिए या दस हज़ार का ऑनलाइन परचेस करिए, एजुकेशन पे कम से कम जीएसटी आप फाइव फाइव परसेंट या ट्वेल्व परसेंट रखिए, अट्ठाईस परसेंट अट्ठारह परसेंट जीएसटी एजुकेशन पर नहीं रहना चाहिए।
अच्छा।